जीन से बड़ी खबर आपको उतार रखेंगे हैं जहां नर्वाना में 11 गाउं के किसान लगातार 49 दिनों से धरने पर बैथे खेंगे हैं और पिलाल खबर यह है कि हर्यान के पूर्मुखे उंत्री भूपविंद सिंग हुड़ा की और से समर्थन दिया गया के इन किसानों को दरसल धरोधी माइनर को भागना से जोड़े जानी कि माग इन लोगों की हैं जो कि लगातार कर रखेंगे हैं तो पानी की परिशानी है जिसको लेकर यह लोग लगातार 49 दिन से धरने पर बैथे हैं और इसके लावा अगर मांग नकी मानी जाती तो पंजाब में शामिल कर सिंग हुड़ा की और से भी समर्थन दिया खें आके इन लोगों को तो तो सुर्य आप देख सकते हैं उस वक्त की जब धरना स्थल पर पहुंचे हो हुड़ा उनकी और से समर्थन दिया खें लोगों को कुल मिला कर 11 गाउं के लोग हैं जिनके मांग ये कि धरोधी माइनर क बरिक हुए है कापी लंबे से इन लोगों की मांग है वो कम से कम खत्म हो जाए और 49 दिनों से लगातार धरना जोखें जारी है बड़ी संख्या में लोग जोखें जारी है और सरकार से मांग मनवाय चारी के लिए प्रियास लगातार जारी है फिलहाल बड़ी खबर ये कि खुड़ा धरना स्थाल पर पहुँचे उनकी और समर्थन दिया गया खें और ये अपील भी के गई है कि सरकार इन लोगों की सुने जायज ही मांग है जिसे पूरा किया चाहिं तो नर्वाना से बड़ी खबर खें लगातार इन लोगों की और से मांग ही कि जा रखी है कि धरोधी माइनर को भाखडा बांग से जोड़ दिया जाए पानी को लेकर जो किल्लत है जो समस्या लगातार बरकरार है उससे खत्म जा जाए या फिर पंजाब में शामिल कर दिय जा जा ये बात भी लोगों की और से लगातार कही जा रखी है फिल्हाल फुपिन रखुडा पूंचे इन लोगों को समर्तन दिया गया गया गुल्षन चावला के हमारे समधाता नर्वारा सिफ ओन लाइन पर जुड़े खें गुल्षन हुड़ा साब की और से भी समर्तन लोगों को जोती बिल्कुल दुरोदी मैनर को बाक्रा से जोड़ने की मांग को लेकर लोग पिछले 49 दिनों से धरने पर बैठे हैं इस पर राजनीती होने लगी अब जेजेपी नेता जुशन चोटाला भी पहुंच चुके थे एक दो दिन पहले समर्तन दे कर गए थे इन लोगों को पूरा नहीं किया लेकिन पूरा मामला क्या है एक बार फिर से बताई दर्शेकों को बिल्कुल अबतादू दरोदी गाम के पाथ जो आसपाथ के गावन 11 गावन हैं महाँ पर पानी है जो जमीन का काफी जहरीला हो चुका है जिसके अंदर बीमारी फैल रही है और जो लोग है कैंसरी काला पीडिया जैसी प्यानक बीमारियों से रोक पीडित हैं और कई लोग अपनी जान भी गवा चुके हैं लोग पिछले तीन दशकों से मांग करते आ रहे हैं तो उनकी मांग को पूरा किया जाई इनलो सरकार रही बंसिलान भी सरकार रही और दस साल पूर की खबर सुनते ही हर्याना सरकार जागी और क्रिशन बेदी मंत्री को यहां पर बेजा वो अंशन तुलवाने में तो सफल रही उन्होंने चार दिन का समय मांगा था लेकिन अंदोलन सफर अंदोलन खतम नहीं करवा पाए लोगों का साथ तोर पर कहना कि जब तक उनको पा सरकार को देखा उसके बाद हुड़ा सरकार दस साल तक रखी अब मनुखर सरकार खें मांग बरकरार खें और हालांकि विपक्ष में बैठी पार्टी आप जरूर समर्तन दे रखी हैं लेकिन जिस वक्त सरकार में थे और इनलो सरकार के अगर बात की जाए खुद मुखे मंत वो भी पुरा हो चुकाक है और लगातारी लोग धरनी पर बैठे के अब बड़ी कबर ही है कि हुड़ा साब पहुंची उनके और से भी समर्तन दिया गयाक है धरनास सल पर बैठे लोगों को धरनी पर बैठे 11 गाउं के लोगों को कर दो